पूरी ठारी आपके संग्सेयर करूंगी कद्दू खटी मिटी कद्दू की सब्जी के साथ पूरी चावराईस दही यह सब कुछ मैं श्वियर करने वाली हूँ तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ नया स्वागत है आप सबका मेरे चैनल रियल रेसी तड़का में आज मैं कद्दू और आलू की खटी मिठी पूरी किसंग खाने वाली सब्जी की रेसिपी सेयर करने वाली हूँ को कद्दू बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है लेकिन अगर आप इ पसंद है उन्हें भी पसंद आएगा और पूरी केसंग तो यह तो बहुत ही टेस्टी लगता है तो चलिए देर किस बात की पहले स्टार्ट करते हैं इसको बनाना अब सबकी बनाने के लिए मैंने यहां पर कडाई में सर्जो का तेल लिया है चार से पांट चमच गरम हो ग इसकी में बहुत ही अच्छा प्लेवर आता है इसको डालना मर्च है बिल्कुल भी इसको स्किप मैं नहीं करिएगा थोड़ा साम डालेंगे जीरा जीरा चौँ तो स्किप भी कर सकते हो दो सुखी लाल मिर्च और इसके साथ ही डाल देंगे हम हरी मिर्च अब इसके साथ में हम डालेंगे अपने कर्द आलो को अगर आपने आलो मोटा मोटा जगा कर्द किया है तो पहले आप मोडा सा आलो को दो मेटी लिए प्राई कर लो और फिर उसके कर्दो डाओ दो अगर आपने बहुत मोटा टप नहीं किया है तो आप साथ में पका सकते हो दो से तीर मिर्च तक आप आलो को फ्राई करिएगा और उसमें कर्दू को एड़ कर दीज़ेगा दो से तीर में कर उसके हैं अब इससे आप बाखी के कद्दू को भी एड़ कर देंगे और इंको करेंगे मिक्स तोई दया इनको पठने देंगे चार से पाट मैट तक प्लेम जो है हमारा वो मीडियम रहेगा तो इसमें हम सूखे मसालों को एड़ करेंगे एक से दो मेट बाद ही इसमें एड़ करेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर नमक नमक आपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकती हो और इंको मिक्स करेंगे ताप में ही डालेंगे थोड़ा असा शक्कर निल चीनी आप ये बिना चीनी का भी बहुत टेस्टी लगेगा लेकिन हम खटी मिटी बना रहे हैं सब्जी तो इसलिए मैं थोड़ा सब्सक्र चीनी डाला है अगर आपको चीनी ज्यादा चाहिए या पिर चीनी आपको अगर आप नहीं पसंद करते हो इसकिप भी किया तो भी यह सब्जी बहुत यमी होने वाली है 80% नमाया कद्दू आलू पक चुका है अब इसमें हम एक चम्मच भर के धन्या पॉडर डालेंगे एक चम्मच के लटबग डालेंगे अम्चुल पॉडर और आदा चम्मच डालेंगे लाल मिल्च पॉडर लाल मिल्च पॉडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो और इनको मिक्स करेंगे अम्चुल पॉडर से ही इसमें खट्टा सा स्वाद आता है तो जरूर डालेगा इसकिप नहीं करिएगा और इसको डखके पत्ने लेंगे फ्लेम हमारा मेडियम रहेगा देखिए कि पख चुका है लगबग लगबग हमारा अब इसमें हम थोड़ी से जगा करके इसमें डालेंगे पानी पानी बहुत जादा नहीं डालना है हमें सिब इतना डालना है कि हमारी सब्ची जो है वो अच्छे से गल जाए एक चमच गरम मसाला इनको मिक्स कर देंगे तो ऐसे कद्दू को थोड़ा थोड़ा मेस करेंगे हलके आतों से आलू भी हमारा देखिए पक चुका है यह देखिए अच्छे से कद्दू भी हो चुका है इस परम ऐसे थोड़ा थोड़ा मेस करेंगे बस अब इनको पकने देंगे डखकर लगाएंगे और उनको 5-6 मिट के लिए पकने देंगे मीडियम फ्लेम पर आलू और कद्दू की खटी मीटी सब्जी देखिए रेडी हो चुकी है कद्दू अच्छे से गल चुका है ऐसे आप हलका सगर मेस्ट कर दोगे कितना सुंदर लग रहा है हमारी सब्जी जो ह पूरी के सकते जवाबी नहीं है राइस के सग भी आप इसको खा सकते हो अलका सा ऐसे जो बड़े-बड़े कद्दू है आलू को नहीं सिर्फ कद्दू जो है उसको अलका सा आप मेस्ट कर दोगे चलिए सब्जी हमाई रेडी है अब हम फ्लेम को तेज करेंगे और एक मिया इसमें डालेंगे नमक के लिए एक से दो चमज तेल और बस सिंपल इसको हम गूत देंगे अब चाहो तो इसमें जीरा वगेरा भी डाल सकते हो आज मैं बिना जीरा का बनाने वाली हूं तो चलिए बस इसको गूत के तियार कर लेते हैं आटा जोगा ये भी रेडी हो चुक चलिए पूरी थाली आपको दिखाती हूं कि थाली कैसी लग रही है सब्जी कितना सुंदर हमारा कलर आया है इसका टेस्ट भी बहुत यमी होता है चलिए अपनी पूरी यों को ठाल लेते हैं और फिर मैं आपको दिखाती हूं अपनी थाली ग्रेक ये दखिए पूरी थाली ओ यो है आपको कहते बोर्येतों और आलू की चर्थ्पटी सी हथी में इसके संहर कोरी रef और सब्सक्पितLy युद्स के सब्सक्राइब्स किसी और में जरूरतर भी सिंपल नमन्मंग ड्ढ़़ा है है मैं ग्माल याँ हो तो आपको मेरी ड़ाली नेक्स्ट वीडियो में एक नहीं रेशिपी के साथ अब तक के लिए थैंक यू से वाँच बास। झाल झाल झाल